Hi guys welcome once again to my YouTube channel और आज हम इस वीडियो में अपना केमिस्ट्री का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे, जो हम कर रहे थे कंबशन एंड Fossil Fuel. तो चलिए करते हैं। हमने अपनी लास्ट वीडियोस में, इसमें ये मेरी फोर्थ वीडियो है इस चैप्टर से रिलेटेड। हमने लास्ट वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में हमने कंबशन, टाइप्स ऑफ कंबशन के बारे में बात किया था। सेकंड वीडियो में हमने पढ़ा था condition necessary for combustion and उसमें काफ़ी चीज़ों के बारे में, इग्निशन टेम्परेचर एंड एक्सेट्रा, काफ़ी चीज़ों के बारे में हमने करा था। फिर हमने उसमें और चीज़ें करी थी कि हम फायर को कैसे एक्सटिंग्विश कर सकते हैं। एक्सटिंग्विशिंग ऑफ फायर में उसमें हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ी थी। एंड फिर हमने थर्ड वीडियो में पढ़ा था फ्लेम्स के बारे में कि फ्लेम क्या होता है। फ्लेम हमें पता है कि जो फ्लेम एक ऐसा रीजन होता है जहाँ पे कंबशन, फ्यूल्स का कंबशन होता है। तो हम इसमें फ्यूल्स के ही बारे में बात करेंगे। और फिर हमने उसमें zones of a candle flame और काफ़ी चीज़ों के बारे में बात किया था। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जाके देख सकते हैं। तो चलिए हम अपना नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का कि व्हाट इज़ फ्यूल्स। फ्यूल्स क्या होता है? तो हमें पता है कि सब्सटेंस जो बर्न हो सकते हैं उनको हम कहते हैं फ्यू, सब्सटेंस जो बर्न हो सकते हैं उनको हम कहते हैं कंबस्टिबल सब्सटेंस। तो वही सेम चीज़ फ्यूल्स में आती है कि most of the substance, most of the substance ऐसे सब्सटेंस जो बर्निंग में यूज होते हैं, most of the substance use for burning are called fuel. Fuel मतलब ऐसे सब्सटेंस जो बर्न हो सकते हैं, इसको कहते हैं हम fuel. Substance that produce heat and light energy on burning are called fuel. Substance जो लाइट और हीट देते हैं, ये दोनों एनर्जी देते हैं जब बर्न किए जाते हैं, उसको हम कहते हैं फ्यूल। मतलब उसका आइडेंटिफिकेशन बता दिया कि फ्यूल वो होगा अगर पहली चीज़ तो सब्सटेंस जो बर्न होती है, दूसरी ऐसा सब्सटेंस जो हीट और लाइट को प्रोड्यूस करती है। कोई भी चीज़ हो सकती है। कुछ कॉमनली यूज फ्यूल हैं, एग्जाम्पल जैसे कि वुड है, कोल है, काउ डंग केक्स है, केरोसिन है, एलपीजी है, पेट्रोल है एंड डीजल है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हो गए हमारे फ्यूल्स के। देखिए फ्यूल्स सारे सब्सटेंस हैं, सारे सब्सटेंस जो बर्न हो सकते हैं। वाटर बर्न नहीं हो सकता ना तो वो फ्यूल नहीं है, सीमेंट बर्न नहीं हो सकता तो वो फ्यूल नहीं है, सैंड भी नहीं है ना ग्लास है। तो फ्यूल सिर्फ वो है जो, जो सब्सटेंस बर्न हो सकता है और बर्न होने के बाद हीट और लाइट एनर्जी प्रोड्यूस करता है। तो वो सेम चीज़ होगी जो कंबस्टिबल सब्सटेंस में होती है, है ना। ना we use fuel for cooking, heating in automobiles and for generation of electricity. हम लोग फ्यूल का यूज़ अपने काफ़ी चीज़ों में करते हैं, जैसे कि हम कुकिंग में करते हैं, जब खाना बनाते हैं तो हमें एलपीजी गैस की ज़रूरत होती है, ठीक है, हीटिंग, हीटिंग की ज़रूरत होती है, ऑटोमोबाइल्स में भी फ्यूल्स का यूज़ किया जाता है एंड इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी ऐसे फ्यूल्स का यूज़ किया जाता है, मतलब पावर जनरेट करने के लिए। Based off their physical state fuels can be classified as solid, liquid and gaseous. ऐसे फिजिकल स्टेट पे अगर डिपेंड करें तो जो फ्यूल है उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड करा गया है, पहला सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो मतलब फ्यूल्स जो हैं वो सॉलिड भी हो सकते हैं, गैशियस भी हो सकते हैं और लिक्विड भी हो सकते हैं। तो आइए कुछ हम एग्जांपल्स देख लेते हैं। पहला है हमारा सॉलिड फ्यूल। सॉलिड जैसे कि वर्ड ही आपको सजेस्ट कर रहा है, सॉलिड मतलब पूरा मतलब सॉलिड चीज़ है, एक पूरी मतलब सॉलिड है, मतलब वो लिक्विड भी नहीं, मतलब बिल्कुल टच करने में आपको बिल्कुल सॉलिड लगेगी। फ्यूल जो सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, मतलब फ्यूल जो सॉलिड होते हैं और वो रूम टेम्परेचर में एग्जिस्ट करते हैं, उनको कहते हैं सॉलिड फ्यूल। एग्जाम्पल आप ले लीजिए वुड, वुड सॉलिड है, चारकोल सॉलिड है, काउ डंग केक जो होता है वो भी सॉलिड है। जितने भी एग्रीकल्चरल वेस्ट हैं आप अधिकतर देखेंगे उनमें से जो सॉलिड चीज़ें होती हैं, कोक एंड कोल, ये सारे एग्जाम्पल हैं सॉलिड फ्यूल्स के। अब जैसे आपको अगर डाउट हो रहा होगा कोक क्या होता है, कोल क्या होता है, तो आगे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है उसमें भी आपको मैं इनके बारे में बताऊंगी। ना ये तो हमारा सॉलिड फ्यूल हो गया। तो एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। सॉलिड फ्यूल, ऐसा fuel that exists in a solid state at room temperature is called a solid fuel. Wood, charcoal, cow dung, cake, agriculture waste, coke and coal are the example of solid fuel. Now अब लिक्विड फ्यूल, फ्यूल जो लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं एट रूम टेम्परेचर उसको हम कहते हैं लिक्विड फ्यूल। मतलब fuel that exists in liquid state at room temperature are called liquid fuel. Liquid जो चीज़ें होती हैं, लिक्विड जैसे कि केरोसिन है वह लिक्विड होता है, पेट्रोल है लिक्विड होता है, डीजल है, फ्यूल ऑयल है, ये सारे एग्जाम्पल हैं लिक्विड फ्यूल्स के। मतलब ये सारे लिक्विड होते हैं और फ्यूल इसलिए क्योंकि ये सब चीज़ें बर्न हो सकती हैं बहुत ही आसानी से, और बल्कि ऐसी चीज़ें रैपिडली कैच कर लेंगी फायर को, है ना। ये तो हमने लिक्विड फ्यूल के बारे में बात किया। एक बार आप डेफिनेशन देख सकते हैं। Fuel that exists in a liquid state at room temperature are called liquid fuel. Kerosene, petrol, diesel and fuel oil are example of liquid fuel. Now अब हम पढ़ते हैं गैशियस फ्यूल के बारे में। गैशियस जिसमें गैस और वेपर हो, ठीक है। फ्यूल जो गैशियस स्टेट में एग्जिस्ट होते हैं रूम टेम्परेचर में, उनको हम कहते हैं गैशियस फ्यूल। मतलब जैसे कि हम पेट्रोल को बर्न करेंगे तो पेट्रोल को बर्न करने के बाद आप देखेंगे उसमें से गैस निकलती है, कोई ना कोई हार्मफुल या कैसी भी गैस निकलेगी तो वो आ जाती है गैशियस फ्यूल में, क्योंकि वो चीज़ बर्न तो हो रही है ना। बायोगैस होती है, नेचुरल काफ़ी नेचुरल काफ़ी सारी गैस होती हैं, तो ये सारा एग्जाम्पल आ गया हमारा गैशियस फ्यूल में।
एक बार आप डेफिनेशन देख लीजिए। Fuel that exists in gaseous state at room temperature are called gaseous fuel. Petroleum gas, natural gas and biogas are the example of gaseous fuel. ठीक है, अब हम पढ़ते हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ फ्यूल के बारे में। तो चलिए हम पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ फ्यूल के बारे में। मतलब फ्यूल के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हमें मतलब ध्यान देने चाहिए। देखिए, फ्यूल वो होता है जो भी सब्सटेंस बर्न हो सके और बर्न होने के बाद हीट, लाइट, एनर्जी प्रोड्यूस करे। ना अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ फ्यूल में क्या है, हमें पता है कि सारे कंबस्टिबल सब्सटेंस जो होते हैं वो फ्यूल, मतलब not, not all combustible substance can be use as a fuel for all application. सारे कंबस्टिबल सब्सटेंस को हम फ्यूल की तरह यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? क्यों नहीं कर सकते? अब हम इसके बारे में, कंबस्टिबल सब्सटेंस फ्यूल तो कहलाएगा लेकिन हम उसको फ्यूल की तरह यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उनमें सारी एप्लीकेशंस नहीं होती, कुछ में होती है कुछ में नहीं होती। जैसे कि दिस इज़ बिकॉज, ऐसा क्यों होता है मैं बताती हूँ। This is because all through all fuels produce heat and light and burning, some produce more energy than others. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुछ फ्यूल ऐसे होते हैं जो हमें पता है सारे फ्यूल ऐसे होते हैं जो हीट और लाइट प्रोड्यूस होते हैं बर्न करने के बाद, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं दूसरों से। Beside the amount energy is produced, choice of a fuel whether for domestic or industrial use. इसलिए एनर्जी कितना अमाउंट ऑफ, uh, प्रोड्यूस होगी वो वो हमें चॉइस करना पड़ता है। फ्यूल मतलब हम उसको पहले हम देखेंगे, देखना पड़ता है कि हम उसको किसके यूज़ के लिए ले रहे हैं। पहली चीज़, या हम उसको डोमेस्टिक यूज़ के लिए लेना चाहते हैं। डोमेस्टिक यूज़ के लिए आप सॉलिड में एग्जांपल ले लीजिए, काउ डंग केक, वुड, है ना, या फिर आप कोई इंडस्ट्री यूज़ के लिए उसे लेना चाहते हैं। ये और हाँ, it also depend upon the cost, उसकी कॉस्ट कितनी है, एफिशिएंसी और अवेलेबिलिटी, क्या वो आसानी से मार्केट में अवेलेबल है, and the exchange of pollution is called, और इस पर भी डिपेंड करता है कि वो कितना ज़्यादा पॉल्यूशन कॉज कर रहा है। A very important characteristic of a fuel is a calorific value. ये तो फ्यूल का कैरेक्टरिस्टिक्स है ही, लेकिन जो मेन कैरेक्टरिस्टिक है फ्यूल का वो है कैलोरिफिक वैल्यू। इसके बारे में हम अभी यहाँ पर पढ़ेंगे। उससे पहले मैं एक और बार आपको ये रिवाइज करा दूँ, मतलब मैंने इसमें भी क्या पढ़ा है एक और बार। इसमें ये कहना चाह रहा है कि सारे कंबस्टिबल सब्सटेंस फ्यूल की तरह यूज़ नहीं कर, किए जा सकते। Not all combustible substance can be use as a fuel for all application. सारे एप्लीकेशन के लिए सारे कंबस्टिबल सब्सटेंस को फ्यूल की तरह यूज़ नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि हमें पता है सारे फ्यूल जो है वो हीट और लाइट प्रोड्यूस करते हैं बर्न होने पर, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो मोर एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं दूसरों से। तो ये चीज़ कुछ चीज़ों पर डिपेंड करता है, मतलब कुछ फ्यूल के कैरेक्टरिस्टिक पर डिपेंड करता है। पहली चीज़ तो ये है कि हम उसको, उस फ्यूल को किसके लिए यूज़ करना चाहते हैं। उस फ्यूल को हम लोग डोमेस्टिक यूज़ करना चाहते हैं, मतलब चॉइस क्या होनी चाहिए, डोमेस्टिक यूज़ करना चाहते हैं, इंडस्ट्री के लिए हमें यूज़ करना है, कितनी एनर्जी वो प्रोड्यूस कर रहा है, कॉस्ट पर डिपेंड करता है, एफिशिएंसी पर डिपेंड करता है, उसकी अवेलेबिलिटी क्या आसानी से वो मार्केट में अवेलेबल है, और वो कितना ज़्यादा पॉल्यूशन पॉल्यूशन करता है, कितना ज़्यादा पॉल्यूशन एक्सटेंड करता है। तो अब हम पढ़ते हैं जो मैं भी बता रही थी, जो मेन कैरेक्टरिस्टिक है फ्यूल का, वो है कैलोरिफिक वैल्यू कैलोरिफिक वैल्यू तो calorific value of a fuel is defined as the amount of a heat produced in kilojoule when 1 gram of fuel is completely burned. अब कैलोरिफिक वैल्यू ये जैसे कि केजी होता है तो ऐसी ही ये भी एक कैलोरिफिक वैल्यू है फ्यूल्स को बताने के लिए कि कितनी ज़्यादा उसमें अमाउंट ऑफ हीट प्रोड्यूस हुई है। तो कैलोरिफिक वैल्यू फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू डिफाइन करने के लिए हम लोग as the amount of heat produce in kilo joule उसमें जो हीट प्रोड्यूस होती है वो हम किलो जूल में निकालते हैं। मतलब पहचानेंगे कैसे? अगर हमने one gram of fuel completely burn कर दिया, one gram one gram of fuel हमने कम्प्लीटली बर्न कर दिया तो इसका मतलब उसमें कैलोरिफिक वैल्यू है, मतलब किलो जूल में, produce in kilo joule. Now the unit for representing a calorific value is kilojoule. Calorific, calorific value को रिप्रेजेंट करने के लिए उसकी वैल्यू है किलो जूल, मतलब K G. Calorific value is expressed in kg gram in term the higher calorific value of a fuel is more heat is produced when burned. अब ये मेन कैरेक्टर इसलिए है क्योंकि यही हमें बताता है कि वो जो फ्यूल है वह ज़्यादा हीट दे रहा है या कम हीट दे रहा है। कैसे? अगर हम सिंपल टर्म में करें, सिंपल अगर मैं बताऊं तो कैलोरिफिक वैल्यू अगर हाई है फ्यूल की तो इसका मतलब वह बर्न करने पर बहुत ही ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगी। If the higher the calorific value of a fuel the more heat is produce when burn. और यदि calorific the higher the calorific value fuel is better fuel it is. और जितना ज़्यादा कैलोरिफिक वैल्यू की कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा होगी फ्यूल की, वह इसका मतलब वह जो फ्यूल है वह अच्छा फ्यूल है। Calorific value of some fuel are given in table 5.2। अब यहाँ पे एक टेबल में आपको दिखाऊंगी जिसमें हमें कुछ फ्यूल्स के कैलोरिफिक वैल्यू बताई रखी है। उससे पहले हम थोड़ा सा ये पढ़ लेते हैं। When a fuel is burned by a machine, some of the energy produced is given off as a waste heat. जब भी हम फ्यूल को बर्न करते हैं किसी भी मशीन के द्वारा, Whenever we will burn a fuel with the help of machine, some of the energy produced is given off. कुछ एनर्जी वहाँ से प्रोड्यूस होती है, क्योंकि सीधी सी बात है जो भी हम फ्यूल को बर्न करेंगे या किसी भी चीज़, हम किसी भी सब्सटेंस को बर्न करेंगे तो वो कोई ना कोई एनर्जी प्रोड्यूस करती है, तो वो ना एक वेस्ट हीट प्रोड्यूस करती है। कुछ ऐसी होती है जो एयर में इन्वॉल्व हो जाती है और पूरे एयर को पॉल्यूटेड कर देती हैं, which can not be use for cooking and other purpose, और उस चीज़ को हम लोग कुकिंग या अदर पर्पस के लिए यूज़ नहीं कर सकते। Now the propo-, proportion of energy of a fuel then it is converted into work, useful work by machine is called a fuel efficiency of a machine. अब क्या होता है, जैसे कि अब वहाँ से जो, अ, proportion of a energy होता है, जो वहाँ से एनर्जी मिलती है, वहाँ उस फ्यूल को हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं, अ, मशीन के द्वारा कुछ यूज़फुल वर्क करने के लिए, और वह फ्यूल को एक, मतलब एक सब्सटेंस में कन्वर्ट करते हैं जो यूज़फुल होता है, उसको हम कहते हैं fuel efficiency of a machine. Till date no fuel burning device is known to exhibit 100% of efficiency. Now अब हम, मैं बता रही थी कि अब हम कुछ फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू को देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। Now calorific value of some fuel, यहाँ पे फ्यूल दे रखे हैं ये और ये, यहाँ पे उनकी कैलोरिफिक वैल्यू दे रखी है। Now wood palette, अब वुड पैलेट की कैलोरिफिक वैल्यू 17 है। तो आपको हमने पढ़-, पढ़ा था यहाँ पर कि जितनी ज़्यादा the higher calorific value of a fuel the more heat is produced by one, thus the higher calorific value of a fuel the better fuel it is. मतलब जितना ज़्यादा कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी, और इसका मतलब हमें बताता है कि वह कैलोरिफिक वैल्यू जो फ्यूल की है वह फ्यूल बेटर फ्यूल है। तो वुड पैलेट की seven kilo joule, seventeen kilo joule है, चारकोल की 35 किलो जूल, कोक की 33 किलो जूल, पेट्रोल की 47 किलो जूल, एलपीजी की 50 किलो जूल है। ठीक है, अब हाइड्रोजन की अगर हम देखें तो हाइड्रोजन की है 150 किलो जूल। तो इन सब में से सबसे ज़्यादा जो कैलोरिफिक वैल्यू है वो है हाइड्रोजन की। ठीक है, now coal 25 to 33 kilo joule, cow dung cake 7 kilo joule, kerosene 48 kilo joule, biogas 35 to 40 kilo joule, methane 55 kilo joule, diesel 45 kilo joule. अब ये कुछ कैलोरिफिक वैल्यू थी किसकी, फ्यूल्स की।
अब हम कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक पढ़ते हैं आइडियल फ्यूल की। हमने तो वहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक पढ़ा था फ्यूल की। अब हम एक मतलब एक सिंगल फ्यूल की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। हर फ्यूल के अलग अलग होते हैं तो उसमें हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ फ्यूल के बारे में पढ़ा था। अब यहाँ पे हम एक आइडल फ्यूल के बारे में बात करेंगे क्या क्या उसकी कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए। It should have a high calorific value हमें पता है हाई कैलोरिफिक वैल्यू तो होनी चाहिए ताकि ज़्यादा हीट प्रोड्यूस हो। हाँ तो पहली चीज़ ये होती है कि द आइडल फ्यूल की कैरेक्टरिस्टिक कि उसकी कैलोरिफिक वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए। ना अब दूसरी चीज़ क्या होती है उसमें, वहाँ उसका इग्निशन टेम्परेचर लो होना चाहिए। हाँ तो इग्निशन टेम्परेचर लो क्यों होना चाहिए? हाँ लेकिन एक मिनट, इग्निशन टेम्परेचर लो होना चाहिए, लेकिन रूम टेम्परेचर से हल, ज़्यादा होना चाहिए। रूम टेम्परेचर से लो होगा तो वो सब्सटेंस फायर को कैच ही नहीं करेगा। लेकिन इग्निशन टेम्परेचर क्यों लो होगा? हमने पढ़ा था जब हम लोग पढ़ रहे थे कंडीशन नेसेसरी फॉर कंबशन, उसमें तो तीसरी चीज़ थी इग्निशन टेम्परेचर। इग्निशन टेम्परेचर में हमने पढ़ा था कि जितनी ज़्यादा मिनिमम, जितनी ज़्यादा लो होगा टेम्परेचर, उतनी जल्दी वो सब्सटेंस फायर कैच करेगा। तो इग्निशन टेम्परेचर लो होना चाहिए, but above the room temperature. If the ignition temperature is too low the fuel will catch fire very easily. तो अगर इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा लो होगा तो वो फ्यूल को कैच करेगा। हम रूम टेम्परेचर को इसलिए उससे लो इसलिए नहीं कह, इसलिए कह रहे हैं कि लो से नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर उससे लो होगा, रूम टेम्परेचर से लो होगा, तो वो उसके हल्के से जैसे मैग्नेट अट्रैक्ट कर लेता है ना, ऐसे तुरंत वो फायर को कैच कर लेगा और ये हमारे लिए डेंजरस भी हो सकता है if it is very high, अगर वहाँ की जो फायर है वो बहुत ही ज़्यादा है। The fuel has to be heated for a long time before it can be catch fire. Fuel जो है उसको हमें पहले बहुत देर तक हीट करना चाहिए, गर्म करना चाहिए, फिर उसके बाद वह कैच करता है फायर को। It should have a moderate of moderate rate of combustion and should release heat in a control manner. जो फ्यूल होता है, हमें फ्यूल ऐसे फ्यूल को बर्न करना चाहिए जो मॉडरेट रेट ऑफ कंबशन दे रहा हो, मतलब ज़्यादा उसका टेम्परेचर ना हो और वह control amount of heat produce करे, मतलब एनवायरनमेंट में ज़्यादा डेंजरस ना हो इतना। It should be fairly cheap and easily available. हमें ऐसे फ्यूल को यूज़ करना चाहिए जो आसानी से मतलब इजीली अवेलेबल हो जाए मार्केट में और बहुत ही चीप, मतलब सस्ता हो, ज़्यादा महंगा ना हो। A fuel may have a high calorific value, but if it is expensive and not easily available, it cannot be used on a day-to-day basis. ये हम पे डिपेंड करता है कि हम इतने पैसे खर्च क्यों करें, why should we waste our money, हम पैसे वेस्ट क्यों करें, इसलिए हमें कैलोरिफिक वैल्यू हमें सब्सटेंस तो ऐसा लेना है कि कैलोरिफिक वैल्यू उस फ्यूल की ज़्यादा हो, लेकिन देख के लेना है अगर वो एक्सपेंसिव होगा और वो इसलिए वो आसानी से मार्केट में अवेलेबल नहीं होगा तो हम उस चीज़ को डे टू डे बेसिस में यूज़ नहीं कर पाएँगे। इसलिए चीप लेना चाहिए और ऐसा जो मार्केट में आसान आसानी से डेली अवेलेबल हो सके। ना फिर चीज़ें हैं it should be safe to handle, store and transport. Fuel हमें ऐसे यूज़ करना चाहिए, अगर हम बर्न करें तो हम उसको मतलब सेफ़ रहें, उससे ज़्यादा कुछ डेंजरस चीज़ें ना हो, सेफ़ और आ, आ, पकड़ने के लिए भी सेफ़ हो और ट्रांसपोर्ट मतलब इधर एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए ठीक हो। और फिर लास्ट चीज़ होती है that it should not cause pollution on burning. वह पॉल्यूशन ज़्यादा ना करे हम बर्न करें तो। Not all fuel can fulfil every one of these characteristic. ज़रूरी नहीं है कि सारे फ्यूल ये सारे सारे फ्यूल्स में ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हों, इसलिए सारे कंबस्टिबल सब्सटेंस फ्यूल की तरह यूज़ नहीं किए जा सकते ऑल कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से। हमने पहली लाइन में हमने यही पढ़ा था। Hence fuel need to be compared on each other in order to choose the light right fuel. इसलिए हमें फ्यूल को एक दूसरे से कंपेयर करके ही चूज़ करना चाहिए जो सही फ्यूल हो। Let us discuss some fuel based on their characteristic. Now अब हम कुछ फ्यूल को डिस्कस करते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक के बेस पर। Now hydrogen, hydrogen as fuel, ठीक है, तो हमें पता है कि हाइड्रोजन भी जो होता है वह फ्यूल होता है और उसकी जो कैलोरिफिक वैल्यू होती है वो होती है 150। आप इस टेबल में देख सकते हैं। Now hydrogen is a fuel. Hydrogen is considered to be the best fuel as it has the highest calorific value. Hydrogen को बेस्ट फ्यूल माना जाता है क्योंकि जब हमने टेबल पढ़ी तो सबसे सब में से सबसे ज़्यादा जो कैलोरिफिक वैल्यू थी वो थी हाइड्रोजन की। कितनी थी? 175 है ना, सॉरी 150। तो however it is highly inflammable. वह हाईली इन्फ्लेमेबल है, मतलब इन्फ्लेमेबल मतलब ऐसे सब्सटेंस जो फायर को आसानी से जल्दी कैच कर ले। And does not cause pollution, sorry, there are difficulties associated with it transport, storage and handling. लेकिन हाइड्रोजन को फ्यूल की तरह यूज़ करने पर ये थोड़ा सा डिफ़िकल्टी हो सकता है, it could be dangerous, dangerous हो सकता है कहाँ कहाँ के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, मतलब एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, कहीं पर स्टोर करने के लिए और इसको पकड़ने के लिए। It is therefore use as a fuel only where is absolutely necessary. इसलिए हाइड्रोजन का यूज़ बहुत ही रेयर, बहुत ही कम कामों के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि जैसे कि रॉकेट फ्यूल, रॉकेट फ्यूल होता है, इनके लिए यूज़ किया जाता है। ऐसे बहुत बड़े बड़े चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है, छोटे मोटे डोमेस्टिक या इंडस्ट्रीज़ में भी किया जाता है, लेकिन बहुत ही कम। नाउ अब हम बात करते हैं मिथेन और एलपीजी फ्यूल की तरह। तो मीथेन और एलपीजी का भी कैलोरीफिक वैल्यू हम देख लेते हैं। देखिए, मीथेन की तो है 55 और एलपीजी की है 50, 50 एंड 55। तो दोनों methane and LPG have fairly high calorific value. इनकी थोड़ी सी कम होती है, कैलोरीफिक वैल्यू कम होती है, क्योंकि एलपीजी की 50, मीथेन की 55। They burn with a smokeless fire and therefore do not cause pollution. अब ये जो ये जो एलपीजी और मीथेन होती है, ये बर्न करने पर मतलब फायर, स्मोकलेस फायर, मतलब ऐसे फायर को प्रोड्यूस करते हैं जो बहुत ही मतलब स्मोक नहीं करता, पॉल्यूट पॉल्यूट नहीं करता और पॉल्यूशन भी नहीं करता। ये तो हमने पढ़ा भी। There is also easily stored and transport by via cylinders and pipelines. और ये एक ऐसे टाइप के फ्यूल्स होते हैं जो आसानी से कहीं पर भी स्टोर किए जा सकते हैं और एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्टेड भी किए जा सकते हैं, जैसे कि विया सिलेंडर, पाइपलाइंस के through. Hence they are ideal use for domestic. और इन इन चीज़ों को तो हम लोग डोमेस्टिक के लिए यूज़ किए जाते हैं। एलपीजी का तो मैं आपको एग्जांपल बता सकती हूँ। एलपीजी गैस हम लोग डेली यूज़ कर सकते हैं, डेली यूज़ करते हैं, क्योंकि जैसे कि हम गैस पे आ, खाना बनाते हैं, फूड कुक करते हैं, तो उनके लिए ये एलपीजी गैस यूज़ होती है। तो मतलब फ्यूल, ये वाला फ्यूल हम लोग डोमेस्टिक यूज़ के लिए कर सकते हैं, लेकिन हाइड्रोजन हम लोग नहीं यूज़ कर सकते। बहुत ही रेयर उनको यूज़ किया जाता है, बहुत ही नेसेसरी कंडीशन पे। पेट्रोल और डीजल एज अ फ्यूल, हम पेट्रोल और डीजल को कैसे यूज़ कर सकते हैं फ्यूल की तरह, कब यूज़ किया जाता है, तो इनको यूज़ किया जाता है। Both petrol and diesel are mainly use in automobile. दोनों पेट्रोल और डीजल को ऑटोमोबाइल्स में यूज़ किया जाता है। ऑटोमोबाइल्स मतलब जो व्हीकल्स होते हैं इनमें। Their main disadvantages is their limited availability. इनका ये डिसएडवांटेजेस है क्योंकि ये बहुत ही लिमिटेड अवेलेबिलिटी है, इसलिए ऐसे फ्यूल्स को, ऐसी चीज़ों को, ऐसे Fossil Fuel को हमें बहुत ही ज़रूर, बहुत ही बचाना चाहिए इनको और यही बहुत ही कम यूज़ करना चाहिए। हम इसके बारे में अपनी नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे जिसमें हम लोग Fossil Fuel के बारे में पढ़ेंगे, तो उसमें पेट्रोल, डीजल इन सब के बारे में भी आएगा। एंड देयर मेन डिसएडवांटेजेस तो हमें पता है कि बहुत ही कम अवेलेबिलिटी होते हैं, अवेलेबल होते हैं। अनदर डिसएडवांटेजेस ये होता है कि their combustion release harmful gases in the atmosphere. दूसरा ये डिसएडवांटेजेस होता है इनका कंबशन, मतलब इनको बर्न करने पर यह एयर में बहुत ही हार्मफुल गैस प्रोड्यूस करते हैं। तो ये हमारा टॉपिक था फ्यूल्स जो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में Fossil Fuel के बारे में बात करेंगे। Thank you guys for watching this video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.